जैसे कि महाराष्ट्र राज्य में एकीकृत विकास नियंत्रण और संवर्धन नियम लागू किया गया है, यह विकास कार्यों को एक नई दिशा देगा। नागपुर निगम के अतिरिक्त आयुक्त जलज शर्मा द्वारा व्यक्त किया गया है।
गुरुवार 17 दिसंबर को संयुक्त निदेशक town planning and valuation department, town planning, Nagpur division, Nagpur Nagpur नगर निगम और क्रेडाई नागपुर मेट्रो की ओर से एक प्रशिक्षण कार्यशाला का आयोजन किया गया। यह सुरेश भट्ट हॉल रेशिमबाग में आयोजित किया गया था। श्री कार्यशाला का उद्घाटन जलज शर्मा ने सरस्वती पूजन और दीप प्रज्वलन के साथ किया। नगर निगम के अतिरिक्त आयुक्त श्री राम जोशी और श्री संजय निपाणे, संयुक्त निदेशक town planning Pune division Shri Avinash Patil, सह निदेशक town planning Nagpur division Shri Nitin Adhari, सह निदेशक टाउन प्लानिंग पुणे नगर निगम श्री सुनील मार्ले, संयुक्त निदेशक नागपुर महानगर पालिका श्री प्रमोद गावंडे, सेवानिवृत्त उपनिदेशक श्री संजय सावजी और अध्यक्ष क्रेडाई नागपुर मेट्रो श्री महेश सावधानी मंच पर मौजूद थे। उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए जलज शर्मा ने कहा कि अब तक पूरे राज्य में अलग अलग विकास नियंत्रण नियम थे। इससे राज्य के शहरी क्षेत्रों में विकास के असंतुलन पैदा हो गया था। डेवलपर्स भी अलग अलग नियमों से परेशान थे। अब महाराष्ट्र सरकार ने भी सभी शहरी क्षेत्रों के लिए एकीकृत विकास नियंत्रण विनिमय लागू किया है। नए नियम राज्य के आवास और व्यवसाय विकास को एक नई दिशा देंगे। श्री टाउन प्लानिंग डिपार्टमेंट के retired deputy director Sanjay Savji ने कहा कि इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट कंट्रोल रूल्स के लागू होने से पिछले सभी नियमों को शून्य कर दिया गया है। इससे नागपुर सहित कुछ शहरों के लिए अलग नियम शामिल है। नए नियम पार्किंग और कई अन्य महत्वपूर्ण मामलों को कवर करते हैं। उन्होंने पी लाइन मैट इंडेक्स के बारे में जानकारी दी। श्री पुणे डिवीजन के टाउन प्लानिंग के संयुक्त निदेशक अविनाश पाटिल ने कहा कि अब राज्य के बड़े शहरों में हो रहे विकास कार्यों में कोई असंतुलन नहीं होगा और एकीकृत विकास नियंत्रण नियमों को बनाते समय महानगरों की आवश्यकता को ध्यान में रखा गया है। श्री महेश सावधानी अध्यक्ष क्रेडाई मेट्रो ने अपने भाषण में महाराष्ट्र सरकार को बधाई दी और विश्वास व्यक्त किया कि इससे नागरिकों को बहुत लाभ होगा और साथ ही विकास कार्यों की दिशा और गति में वृद्धि होगी। श्री प्रमोद गावंडे सह नागपुर नगर निगम के निदेशक टाउन प्लानिंग ने कहा कि राज्य सरकार के शहरी विकास विभाग ने राज्य के सभी शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के लिए एकीकृत विकास नियंत्रण और संवर्धन नियमों को मंजूरी दे दी है। इन नियमों के माध्यम से अब राज्य में सभी जगहों पर समान नियम लागू किए गए हैं। कार्यक्रम का संचालन श्री संजय बरई द्वारा किया गया। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।